देखिए सुप्रीम कोट का कोई भी निरने हो, हम उसका स्वागत करते हैं, हम नियाले की निरने का स्वागत करते हैं, लेकिन आज कुछ सवाल उठते हैं, और उसमें से एक दो सवाल ये हैं, कि आखिर सुप्रीम कोट में तो जाकर छमा मांगे ही होंगे राहुल गांदी जी और ये case राहुल गांदी जी से शुरू होता है और राहुल गांदी जी पर ही खतम होता है उन्होंने गाली दिया पूरी community को आप गाली दे रहे हैं कोट ने कहा लोर कोट ने भी कहा था आप छमा मांग ले तब छमा भी नहीं मांगे तो आज सुप्रिम कोर्ट में छमा तुमागे ही होंगे तो ये दो बड़ा मेसेज है कि इस देश में लोगतंत्र है राहुल गांदी जी आप बार बार दुनिया में गुम के कहते हैं न भारत में लोगतंत्र नहीं है तो यहां लोगतंत्र है आप जब सही जगह पे गए आपने अपनी तरफ से खेद व्यक्त किया होगा चमा मांगी होगी सुप्रिम कोर्ट ने आपको राहत दी है तो हम को ये हम आपकी फासी के सजा थोड़ी मांग रहे हैं अब सुप्रिम कोर्ट में तो उन्होंने चमा मांगा ही सुप्रिम कोर्ट में चमा मांगे तब ही तो उनको चमा किया गया है एक और सवाल है जो कि कॉंग्रेस पार्टी का रहे हैं कि अब राहूल गांदी की सतस्यता बहाल होने चाहिए लोगसभाद्यक्ष से इसकी मांग भी हो चुकी है कि लोगसभाद्यक्ष उस पर कारवाई करें एक संसद सतस्य के तौर पर बीजेपी के संसद होने के तौर पर क्या आप भी राहूल गांदी को मिस कर रहे थे भाई उनकी जो हरकतें होती है संसद में वो हम लोग जरूर मिस करते हैं राहूल गांदी जी शायद हो सकता है इस गैप के बाद थोड़े से जिम्मेदार विपक्षी की तरह आएं हम इसके अपिक्षा करते हैं संसद को चलने दें अपने लोगों को बताएं और दो बात बाजी असपश्ट है मैं उस पे कंसंट्रेट करना चाहता हूँ कि राहूल गांदी जी इस देश में लोग तंत्र है और दूसरी बात आप बार बार बोलते हैं चमा नहीं मांगेंगे आपने चोकिदार पे सवाल उठा करके भी कोट में चमा मांगी थी आज फिर चमा मांगनी पड़ी लेकिन बेज़ती करा